और हम लोग यहाँ पे मरीज के लिए चौबीसों घंटा सुविधा यहाँ पे उपलब्ध है। उसके सामने मेरा हॉस्पिटल है आरोग्य सेवा सदन के नाम से।
पैसा कमाने के लिए आने का कोई ये नहीं है, सेवा की भावना है।
एक आरोग्य केंद्र के माध्यम से सरोज जी और गौतम जी के माध्यम से जो ग्रामीणों को एक स्वास्थ्य लाभ देने की हम लोग प्रक्रिया शुरू कर रहे हैं। हम डॉक्टरों का सेवा देने का काम तो है ही, लेकिन जिस तरह से सरोज जी गौतम जी का प्रयास है, उस प्रयास में हम भागीदार बन के ग्रामीणों को स्वस्थ करने की प्रक्रिया शुरू की है हम लोगों ने। और जम के यहाँ ट्रीटमेंट किया जाएगा और इमरजेंसी से लेकर ट्वेंटी फोर आवर चिकित्सा करने की कोशिश हम लोग करेंगे।
उनको खोलने का मतलब ये नहीं है कि पैसा कमाना, ठीक है। यहाँ खोलने का उद्देश्य है कि समाज को सेवा करना।
नमस्कार, Magahi Awazz में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ गोल्डन कुमार। अभी हम आ चुके हैं मेसकौर क्षेत्र में, हॉस्पिटल का उद्घाटन हुआ है, जिसमें इसमें तमाम डॉक्टर लोग भी पहुंचे हैं और यहाँ का संचालक भी है। यहाँ पे लोगों के लिए क्या सुविधा दिया जाएगा, आइए हम बात करते हैं। बात करेंगे गौतम जी से। गौतम जी क्या सुविधा दे पाएंगे यहाँ के लोगों के लिए बेहतर से बेहतर?
सबसे पहले तो यहाँ पे हम लोग सोच चाहेंगे कि इस क्षेत्र में मतलब मरीज को जो सुविधा मिलना चाहिए वो पर्याप्त मात्रा में नहीं मिलता है। ये उस वजह से बहुत अप्रिय घटना भी घटता है। और हम लोग यहाँ पे मरीज के लिए चौबीसों घंटा सुविधा यहाँ पे उपलब्ध है और ऑक्सीजन का व्यवस्था है, एक्सरे का व्यवस्था हम लोग देंगे और भी व्यवस्था आगे दिया जाएगा।
ये मस्को मेसकौर बाजार में ये आपका लोकेशन कहाँ है? लोकेशन, मेन लोकेशन बताइए इसका।
यहाँ पे मेसकौर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के सामने है आरोग्य सेवा सदन के नाम से।
यहाँ पे कौन कौन डॉक्टर कब बैठने वाले हैं?
राजीव सर हैं, ये सप्ताह मतलब सातों दिन मिलेंगे यहाँ पे। और हमारे एक राजीव रंजन सर हैं, वो सप्ताह में दो दिन बैठेंगे। और वो प्रिंस सर हैं, डॉक्टर प्रिंस हैं, वो सप्ताह में दो दिन बैठेंगे।
तो मतलब आप डिस्ट्रिक्ट लेवल से डायरेक्ट प्रखंड लेवल पे डॉक्टर को लेकर आए हैं,
हाँ हाँ बिल्कुल, इसलिए कि मैं रोगी को अच्छा सुविधा मिले इसलिए हम जी हाँ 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 इसलिए हम लेके आए हैं।
मिले बेहतर सुविधा दे दे पाए लोगों के लिए, इसलिए आप लोगों उन लोगों को यहाँ पर लेकर।
हाँ हाँ लेके आए हैं यहाँ पे बस।
तो इन्होंने कहा कि हम जो जिला स्तर पे सुविधा जो दी जाती है वो सुविधा इन्होंने ग्रामीण क्षेत्र में लेकर आया है। ग्रामीण क्षेत्र की बात करें तो ये बहुत पिछड़ा क्षेत्र है, जहां नवादा जाने की बात करें तो बहुत दूर पड़ता है नवादा, जो कि जाना लोगों के लिए बहुत कठिन होता है। तो वो तमाम डॉक्टर भी हैं, उनसे भी बात करवाएंगे कि देखिए वहाँ से चल के आप लोगों के लिए सुविधा देने के लिए यहाँ पहुँचे हैं। तो आइए उनसे परिचय करवाते हैं। सर आपका शुभ नाम?
Doctor R K Nirala, Medi Mission Hospital, Patna.
Patna से सर चल के आए हैं, तो कब से सर यहाँ पे अभी आज आए हैं या पहले भी आए थे?
हाँ, पहले भी हम आए हैं, पहले भी बहुत अच्छा लगता है।
सर कैसा लग रहा है यहाँ पे?
सेवा करना सबसे मेन, पैसा कमाने के लिए आने का कोई ये नहीं है, सेवा की भावना है। हम लोग शुरू में भी, पहले भी यहाँ पास ही में बीजू बीघा है, तो बीजू बीघा में मगध प्रमंडल का पहला स्वास्थ्य कैंप किए थे निःशुल्क।
और उसके बाद लगातार हम लोग देते रहे हैं यहाँ सेवा। और अभी हम लोग तो मतलब एक तरह से बोलेंगे कि एहसानमंद हैं ये लोग का कि हम लोग को सेवा का मौका दे रहे हैं। जैसे डॉक्टर सरोज हुए, गौतम जी हैं, तो ये लोग के कारण ही हम लोग यहाँ आए।
मतलब लोकल सपोर्ट आपको मिल रहा है।
हाँ हाँ, लोकल सपोर्ट मिल रहा है।
हमारा नाम है डॉक्टर राजीव रंजन, मैं एम डी हूँ। एक्चुअली हम लोग जो एक आरोग्य केंद्र के माध्यम से सरोज जी और गौतम जी के माध्यम से जो ग्रामीणों को एक स्वास्थ्य लाभ देने की हम लोग प्रक्रिया शुरू कर रहे हैं। हम लोग ये सोच रहे हैं कि दूर गया तक पहुंचने में लोगों को बहुत सारी दिक्कतें आती है, तो हम लोग वहाँ से चलकर हम आ, आकर यहाँ पर ग्रामीणों को बेहतर से सुविधा दे सके, जिनमें इनका बहुत बड़ा सहयोग मिल रहा है।
बहुत समस्या होती है, बिल्कुल
हम डॉक्टरों का सेवा देने का काम तो है ही, लेकिन जिस तरह से सरोज जी गौतम जी का प्रयास है, उस प्रयास में हम भागीदार बन के ग्रामीणों को स्वस्थ करने की प्रक्रिया शुरू की है हम लोगों ने। और जम के यहाँ ट्रीटमेंट किया जाएगा और इमरजेंसी से लेकर ट्वेंटी फोर आवर चिकित्सा करने की कोशिश हम लोग करेंगे।
सर, इमरजेंसी में एक इमरजेंसी में एक प्रॉब्लम और लोगों को होता है कि लोगों के पास पैसा उस वक्त नहीं होता है, उस समय एक मिनट,
जी जी बोला जाए। नहीं, हम लोग इस हम लोग इसका भी ध्यान रखेंगे कि जिस गरीब कोई पेशेंट है, पैसे की कमी है, तो उस, उस, उसके हिसाब से भी इलाज करेंगे। भाई सुविधा तो देनी है ना।
क्योंकि हमेशा कहीं ना कहीं देखने को मिलता है कि पैसे के कारण से बहुत सारी सुविधा नहीं जाती, रोक दी जाती है, पैसा लाइए तो काम होगा।
नहीं देखिए, गौतम जी और सरोज जी एक बहुत सामाजिक कार्यकर्ता हैं, वो पैसे के लिए काम नहीं कर रहे हैं, सामाजिक उत्थान के लिए काम कर रहे हैं।
लोगों के लिए सेवा
तो पैसे बहुत प्राथमिकता नहीं है, सेवा प्राथमिकता है। इसलिए गरीबों को भी चिकित्सा उसी तरह का मिलेगी जो अमीरों को मिलती है, इसमें कोई समस्या नहीं आएगी।
बिल्कुल कोई समस्या
मेरा नाम doctor Prince Kumar, B M S B U Muzaffarpur से है। मेरा क्लिनिक गया में भी है, मगर यहाँ सरोज जी का कारण से एक सामाजिक तत्व का आदमी है जो जिला परिषद भी यहीं से है। यहाँ उनको खोलने का मतलब ये नहीं है कि पैसा कमाना, ठीक है। यहाँ खोलने का उद्देश्य है कि समाज को सेवा करना। सरोज जी का पहले से भी हमेशा रहा है इस समाज को सेवा करना है और समाज को सेवा करते हुए आ रहे हैं। इसीलिए सरोज जी नीतू क्लिनिक पहले इनका चलता था बगल में, मगर अब आरोग्य क्लिनिक चल रहा है, उसका उद्घाटन आज किया गया है।
किया गया।
और सरोज जी हमेशा इसको देखते हुए पेशेंट को मनी पॉकेट सारा देखते हुए कार्य करेंगे। हाँ,
तो, तो आपका सेवा यहाँ पे कितने दिनों,
मेरा आज से पहला दिन है मेरा यहाँ, मगर पहले भी इनके बारे में जानकारी था, मिलते जुलते रहते थे।
ठीक है,
यहाँ कोई पेशेंट को अगर ज़्यादा क्रिटिकल हो तो वो मेरे पास आया करते हैं।
आप किस तरह का रोग ज़्यादा देखते हैं?
मैं सर्जरी फिजिशियन दोनों देखते हैं।
अब धीरे धीरे तमाम सुविधा दी जा रही है और यहाँ पे जिला परिषद हैं सरोज जी, सरोज जी के द्वारा आ, समाज सेवी देखने को मिल रहा है। और देखिए इसी तरह का तमाम बड़ी खबरें देखने के लिए बने रहे Magahi Awazz के साथ साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।